C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय सात, घन और घन मूल। पृष्ठ संख्या 117 से लेकर पृष्ठ संख्या 124 तक। आइए सुनते हैं अध्याय सात, घन और घन मूल। पृष्ठ संख्या 117 सात दशमलव एक, भूमिका। यह कहानी भारत की महान गणितीय प्रतिभावान विभूतियों में से एक एस रामानुजन के बारे में है। एक बार एक अन्य प्रसिद्ध गणितज्ञ प्रोफेसर जी एच हार्डी उनसे मिलने एक टैक्सी में आए, जिसका नंबर एक हजार सात सौ उनतीस था। रामानुजन से बात करते समय हार्डी ने इस संख्या को एक नीरस यानी डल संख्या बताया। रामानुजन ने तुरंत बताया कि एक हजार सात सौ उनतीस वास्तव में एक रोचक संख्या थी। उन्होंने कहा कि यह ऐसी सबसे छोटी संख्या है जिसे दो घनों यानी क्यूब्स के योग के रूप में दो भिन्न प्रकारों से व्यक्त किया जा सकता है। एक हजार सात सौ उनतीस बराबर है एक हजार सात सौ अट्ठाईस जमा एक बराबर है बारह घन जमा एक घन। एक हजार सात सौ उनतीस बराबर है एक हजार जमा सात सौ उनतीस बराबर है दस घन जमा नौ घन। तब से इस संख्या एक हजार सात सौ उनतीस को हार्डी रामानुजन संख्या यानी हार्डी रामानुजन नंबर कहा जाने लगा। यद्यपि एक हजार सात सौ उनतीस की यह विशेषता रामानुजन से लगभग 300 वर्ष पूर्व भी ज्ञात थी। रामानुजन को इसकी जानकारी कैसे थी? वह संख्याओं से प्यार करते थे। अपने संपूर्ण जीवन में संख्याओं के साथ प्रयोग करते रहे। संभवतः उन्होंने वे संख्याएँ ज्ञात की होंगी जिन्हें दो वर्गों के योग और साथ ही दो घनों के योग के रूप में व्यक्त किया जा सकता था। घनों के अनेक दूसरे रोचक प्रतिरूप यानी पैटर्न्स हैं। आइए हम घनों, घनमूलों यानी क्यूब रूट्स तथा इनसे संबंधित अनेक रोचक तथ्यों के बारे में सीखें।
हार्डी रामानुजन संख्या एक हजार सात सौ उनतीस सबसे छोटी हार्डी रामानुजन संख्या है। इस प्रकार की अनेक संख्याएँ हैं। उनमें से कुछ हैं 4104 जिसे 2 और 16 और 9 और 15 के घन की सहायता से व्यक्त किया जा सकता है। 13832 जिसे 18 और 20 और 2 और 24 के घन की सहायता से व्यक्त किया जा सकता है। कोष्ठकों में दी हुई संख्याएँ लेकर इसकी जाँच कीजिए। वे आकृतियाँ जिनकी तीन विमाएँ यानी डायमेंशंस होती हैं, ठोस आकृतियाँ कहलाती हैं। यहाँ पर ऐसी कुछ आकृतियाँ बनी हुई हैं। सात दशमलव दो। आप जानते हैं कि शब्द घन का प्रयोग ज्यामिति में किया जाता है। घन एक ऐसी ठोस आकृति है जिसकी सभी भुजाएँ बराबर होती हैं। एक सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घनों में दो सेंटीमीटर भुजा वाला एक घन बनेगा? एक सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घनों में तीन सेंटीमीटर भुजा वाला एक घन बनेगा? यहाँ पर तीन अलग-अलग माप के घन बने हुए हैं। पृष्ठ संख्या 118 संख्याओं एक, आठ, सत्ताईस पर विचार कीजिए। ये पूर्ण घन यानी परफेक्ट क्यूब्स या घन संख्याएँ यानी क्यूब नंबर्स कहलाती हैं। क्या आप बता सकते हैं कि इनको ये नाम क्यों दिए गए हैं? इनमें से प्रत्येक संख्या तब प्राप्त होती है जब एक संख्या को तीन बार लेकर गुणा किया जाता है। हम समझते हैं कि एक बराबर है एक गुणा एक गुणा एक बराबर है एक घन, आठ बराबर है दो गुणा दो गुणा दो बराबर है दो घन, सत्ताईस बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है तीन घन, क्योंकि पाँच घन बराबर है पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच बराबर है एक सौ पच्चीस, इसलिए एक सौ पच्चीस एक घन संख्या है। क्या नौ एक घन संख्या है? नहीं, क्योंकि नौ बराबर है तीन गुणा तीन और ऐसी कोई प्राकृत संख्या नहीं है जिसे तीन बार लेकर गुणा करने पर नौ प्राप्त हो। हम जानते हैं कि दो गुणा दो गुणा दो बराबर है आठ और तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है सत्ताईस। इससे यह प्रदर्शित होता है कि नौ एक पूर्ण घन नहीं है। नीचे एक से दस तक की संख्याओं के घन दिए गए हैं।
सारणी एक, इस सारणी में दो स्तंभ हैं, संख्या और घन। एक एक घन बराबर है एक। दो दो घन बराबर है आठ। तीन तीन घन बराबर है सत्ताईस। चार चार घन बराबर है चौंसठ। पाँच पाँच घन बराबर है रिक्त स्थान। छह छह घन बराबर है रिक्त स्थान। सात सात घन बराबर है रिक्त स्थान। आठ आठ घन बराबर है रिक्त स्थान। नौ नौ घन बराबर है रिक्त स्थान। दस दस घन बराबर है रिक्त स्थान। इस सारणी को पूर्ण कीजिए। संख्याएँ सात सौ उनतीस, एक हज़ार और एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस भी पूर्ण घन हैं। यहाँ आप समझ सकते हैं कि एक से हज़ार तक केवल दस पूर्ण घन हैं। इसकी जाँच कीजिए, एक से सौ तक कितने पूर्ण घन हैं। सम संख्याओं के घनों को देखिए, क्या ये भी सम हैं? आप विषम संख्याओं के घनों के बारे में क्या कह सकते हैं? अब 11 से 20 तक की संख्याओं के घन नीचे दिए जा रहे हैं। सारणी दो, इस सारणी में दो स्तंभ हैं, संख्या और घन। ग्यारह, एक हज़ार तीन सौ इकतीस, बारह, एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस, तेरह, दो हज़ार एक सौ सत्तानवे, चौदह, दो हज़ार सात सौ चवालीस, पंद्रह, तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर, सोलह, चार हज़ार छियानवे, सत्रह, चार हज़ार नौ सौ तेरह, अट्ठारह, पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस, उन्नीस, छः हज़ार आठ सौ उनसठ, बीस, आठ हज़ार। बारह, चौदह और सोलह सम हैं और इनके घन भी सम हैं। सत्रह और उन्नीस यह विषम हैं और इनके घन भी विषम हैं। पृष्ठ संख्या 119 ऐसी कुछ संख्याओं पर विचार कीजिए जिनकी इकाई का अंक एक है।
इनमें से प्रत्येक संख्या का घन ज्ञात कीजिए। उस संख्या के घन के इकाई के अंक के बारे में आप क्या कह सकते हैं जिसकी इकाई का अंक एक है। इसी प्रकार उन संख्याओं के घनों की इकाई के अंकों के बारे में पता कीजिए जिनकी इकाई के अंक दो, तीन, चार इत्यादि हैं। प्रयास कीजिए निम्नलिखित संख्याओं में से प्रत्येक के घन के इकाई का अंक ज्ञात कीजिए। एक, तीन हज़ार तीन सौ इकतीस, दो, आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी, तीन, एक सौ उनचास, चार, एक हज़ार पाँच, पाँच, एक हज़ार चौबीस, छः, सतहत्तर, सात, पाँच हज़ार बाईस, आठ, तिरपन, सात दशमलव दो दशमलव एक, कुछ रोचक प्रतिरूप। एक, क्रमागत विषम संख्याओं को जोड़ना। विषम संख्याओं के योगों के निम्नलिखित प्रतिरूप को समझिए। एक बराबर है एक बराबर है एक घन, तीन जमा पाँच बराबर है आठ बराबर है दो घन, सात जमा नौ जमा ग्यारह बराबर है सत्ताईस बराबर है तीन घन, तेरह जमा पंद्रह जमा सत्रह जमा उन्नीस बराबर है चौंसठ बराबर है चार घन, इक्कीस जमा तेईस जमा पच्चीस जमा सत्ताईस जमा उनतीस बराबर है एक सौ पच्चीस बराबर है पाँच घन। क्या यह रोचक नहीं है? योग दस घन प्राप्त करने के लिए कितनी क्रमागत विषम संख्याओं की आवश्यकता होगी? प्रयास कीजिए। उपरोक्त प्रतिरूप करते हुए निम्नलिखित संख्याओं को विषम संख्याओं के योग के रूप में व्यक्त कीजिए। ए छह घन, बी आठ घन, सी सात घन। निम्नलिखित प्रतिरूप को समझिए। दो घन घटा एक घन बराबर है एक जमा दो गुणा एक गुणा तीन। तीन घन घटा दो घन बराबर है एक जमा तीन गुणा दो गुणा तीन। चार घन घटा तीन घन बराबर है एक जमा चार गुणा तीन गुणा तीन। उपरोक्त प्रतिरूप का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। एक, सात घन घटा छः घन। दो, बारह घन घटा ग्यारह घन। तीन, बीस घन घटा उन्नीस घन।
चार, इक्यावन घन घटा पचास घन। दो, घन और उनके अभाज्य गुणनखंड। कुछ संख्याओं और उनके घनों के निम्नलिखित अभाज्य गुणनखंडों पर विचार कीजिए। बाईं ओर एक संख्या का अभाज्य गुणनखंडन लिखा है, दाईं ओर उसके घन का अभाज्य गुणनखंडन लिखा है। चार बराबर है दो गुणा दो, चार घन बराबर है चौसठ बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो बराबर है दो घन गुणा दो घन। छः बराबर है दो गुणा तीन, छः घन बराबर है दो सौ सोलह बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है दो घन गुणा तीन घन। पंद्रह बराबर है तीन गुणा पाँच, पंद्रह घन बराबर है तीन हज़ार तीन सौ पिछहत्तर बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच बराबर है तीन घन गुणा पाँच घन। बारह बराबर है दो गुणा दो गुणा तीन, बारह घन बराबर है एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन बराबर है दो घन गुणा दो घन गुणा तीन घन। स्वयं के घन में प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड तीन बार आता है। पृष्ठ संख्या 120। ध्यान दीजिए कि एक संख्या का प्रत्येक अभाज्य गुणनखंड उस संख्या के घन के अभाज्य गुणनखंडन में तीन बार आता है। यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंडन में प्रत्येक गुणनखंड तीन बार आता है तो क्या वह संख्या एक पूर्ण घन होती है? इसके बारे में सोचिए, क्या 216 एक पूर्ण घन है? अभाज्य गुणनखंड द्वारा 216 बराबर है दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन।
बाईं ओर एक सारणी बनी है। खड़ी रेखा के बाईं ओर दो लिखा है, दाईं ओर 216। इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर 108, इसके बाद बाईं ओर दो, दाईं ओर चौवन, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर सत्ताईस, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर नौ, इसके बाद बाईं ओर तीन, दाईं ओर तीन, इसके बाद बाईं ओर कुछ नहीं, दाईं ओर एक। प्रत्येक गुणनखंड तीन बार आता है। 216 बराबर है तीन घन गुणा तीन घन बराबर है कोष्ठक में दो गुणा तीन का घन बराबर है छह घन, जो एक पूर्ण घन है। क्या आपको याद है कि a की घात m गुणा b की घात m बराबर है कोष्ठक में a गुणा b की घात m होता है? क्या सात सौ उनतीस एक पूर्ण घन है? सात सौ उनतीस बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा। गुणनखंडों के तीन तीन के समूह बनाए जा सकते हैं। हाँ, सात सौ उनतीस एक पूर्ण घन है। आइए अब 500 के लिए इसकी जांच करें। 500 का अभाज्य गुणनखंडन है दो गुणा दो गुणा पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच के नीचे रेखा। इस गुणनफल में तीन बार पाँच है, परंतु केवल दो बार दो है, इसलिए 500 एक पूर्ण घन नहीं है। उदाहरण एक, क्या 243 एक पूर्ण घन है? हल 243 बराबर है तीन गुणा तीन गुणा तीन के नीचे रेखा गुणा तीन गुणा तीन। यहाँ तीन का एक त्रिक बनाने के बाद तीन गुणा तीन शेष रहता है, अतः 243 एक पूर्ण घन नहीं है। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी संख्याएं पूर्ण घन हैं? एक चार सौ, दो तीन हजार तीन सौ पचहत्तर, तीन आठ हजार, चार पंद्रह हजार छः सौ पच्चीस, पाँच नौ हजार, छः छः हजार आठ सौ उनसठ, सात दो हजार पच्चीस, आठ दस हजार छः सौ अड़तालीस।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.